दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको excuse me sir sorry sir मैं आपको बीच में इंटरप्ट कर रहा हूँ, लेकिन मेरी एक समस्या है, क्या मैं पूछ सकता हूँ? ओके नो प्रॉब्लम, क्या है आपकी समस्या बोलिए। सर मेरा नाम रजत शर्मा है। अच्छा तो आपका नाम आपकी समस्या है? जी नहीं सर, आप बिना मजाक करते हो, मैं आगे बता रहा हूँ। Okay I was just kidding, क्या बोल रहे थे आप बोलिए। सर मैं एक इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हूँ और मैं कंप्यूटर programming, कंप्यूटर कोडिंग में ज़्यादा इंटरेस्ट रखता हूँ और मैं चाहता हूँ कि यार कंप्यूटर कोडिंग मैं प्रैक्टिकली सीखूँ, कंप्यूटर कोडिंग में मैं अपना करियर बनाना चाहता हूँ। कंप्यूटर में जो अलग अलग प्रोग्राम्स रहते हैं उन्हें प्रैक्टिकल कहाँ से सीखा जाए ये मुझे पता नहीं है, ये मेरी समस्या है, क्या आप बता सकते हैं? क्यों नहीं, बिल्कुल बताऊंगा। दोस्तों एक्सक्यूज मी सर, इनकी तरफ मेरा भी एक प्रॉब्लम है। यस प्लीज़। सर मेरा नाम अजय कुमार है और मैं ट्वेल्थ पास स्टूडेंट हूँ और इनकी तरह मैं भी कंप्यूटर कोडिंग में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखता हूँ। मैं जानना चाहता हूँ कि भाई ये कंप्यूटर में जो वेबसाइट डिज़ाइन की जाती है, डेवलप की जाती है, ये किस तरह से बनाई जाती है, एप्लीकेशन कैसे बनाए जाते हैं, ये मैं प्रैक्टिकली सीखना चाहता हूँ और मुझे भी आइडिया नहीं कि भाई ये कहाँ से सीखे, मैं ये जानना चाहता हूँ। ओके तो अब और कोई किसी को कुछ पूछना है? हाँ सर, मैं भी कुछ पूछना चाहता हूँ, बोलिए। सर मेरा नाम राजेश जाधव है और मैंने आईटी में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया छः महीने पहले। बेसिकली मैंने B S I T complete किया है और उसके बाद से मैं अलग अलग आईटी कंपनीज़ में इंटरव्यू के लिए जा रहा हूँ, लेकिन जहाँ पे भी मैं इंटरव्यू दे रहा हूँ वहाँ पे प्रैक्टिकल राउंड में मैं फेल होता हूँ, प्रैक्टिकल इंटरव्यू मैं क्रैक ही नहीं कर पा रहा हूँ। उसकी वजह ये क्योंकि कॉलेजेस में हमें हैंड्स ऑन प्रैक्टिकल के साथ कोडिंग नहीं पढ़ाया गया था, तो बहुत सारे प्रोग्राम हम प्रैक्टिकल नहीं कर पाते और इंटरव्यू क्रैक नहीं कर पाते। और उसी के साथ कुछ इंटरव्यू ऐसे रहते हैं कि जहाँ पे full stack developer की रिक्वायरमेंट होती है और उसकी वजह से तो मुझे वहाँ पे एंट्री नहीं मिलती है। तो मैं ये full stack developer बनना चाहता हूँ, मैं कोडिंग को प्रैक्टिकली सीखना चाहता हूँ, लेकिन मुझे आइडिया नहीं कि मैं ये कहाँ से करूँ, क्या आप मुझे बताएंगे? गॉट इट, ओके बताता हूँ। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी रजत शर्मा की तरह एक इंजीनियरिंग ग्रेजुएट स्टूडेंट हो और आप कंप्यूटर कोडिंग को डिटेल में सीखना चाहते हैं, प्रैक्टिकली सीखना चाहते हैं, या फिर आप अजय कुमार की तरह एक ट्वेल्थ पास स्टूडेंट हो और आपको पता नहीं कि भाई यार कंप्यूटर कोडिंग मुझे सीखना है तो कहाँ से मैं सीखूँ, कंप्यूटर कोडिंग में आपको करियर करना है और आपको इसका बिल्कुल आइडिया नहीं, तो आइडिया देने के लिए मैं हूँ ना दोस्तों। जी हाँ, साथ ही में अगर आप राजेश जाधव की तरह आईटी ग्रेजुएट हो या फिर आपने कॉमर्स से ग्रेजुएशन किया, आर्ट्स से या साइंस से, कौन सा भी आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया और अब अभी आप कंप्यूटर में अपना करियर बनाना चाहते हैं, कंप्यूटर कोडिंग डिटेल में प्रैक्टिकली सीखना चाहते हैं और आपको full stack developer बनना है, लेकिन आपको बिल्कुल आइडिया नहीं कि भाई ये full stack developer होता क्या है, उसके लिए कौन कौन सी कोडिंग हमें सीखने की जरूरत पड़ सकती है, सारी चीज़ों का नॉलेज आज की वीडियो में मैं आपको देने वाला हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा। मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ Learn More चैनल पर। Let's begin. तो दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक क्या है ये ऑलरेडी आपको पता है, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि अगर आप एक इंजीनियरिंग ग्रेजुएट हो या फिर अगर आईटी ग्रेजुएट हो, या फिर आप आर्ट स्टूडेंट हो, आर्ट से आपने ग्रेजुएशन किया है, कॉमर्स से किया है, या फिर आप ट्वेल्थ पास स्टूडेंट हो और आप कंप्यूटर फील्ड में अपना करियर करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको एक प्रोग्राम बताने वाला हूँ जहाँ से आप छः महीने में एक full stack developer बन सकते हैं। जी हाँ, डिटेल में बताऊंगा आगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको full stack developer क्या होता है इसके बारे में बताना चाहूँगा, क्योंकि ये पता होना आपके लिए बहुत ज़रूरी है अगर आप कंप्यूटर फील्ड में करियर करना चाहते हैं, programming या कोडिंग फील्ड में आना चाहते हैं तो। Full stack developer वो डेवलपर होता है जिसको किसी और लोगों की ज़रूरत नहीं, वो खुद से एप्लीकेशन बना सकता है। एकदम आसान भाषा में बता रहा हूँ मैं आपको कि भाई वो अकेला पूरा का पूरा एप्लीकेशन रेडी कर सकता है। एप्लीकेशन का फ्रंट एंड, एप्लीकेशन का backend, उससे रिलेटेड जितने भी टूल्स रिक्वायर्ड रहते हैं वो सारे के सारे खुद से वो इंस्टॉल करके एक एप्लीकेशन रेडी करके उसे डिप्लॉय कर सकता है। एक प्रोजेक्ट को पूरा का पूरा डेवलप करके डिप्लॉय कर सकता है। एग्जाम्पल मैं आपको बताऊँ कि आपको एक रेस्टोरेंट, एक, एक फूड रेस्टोरेंट है जिसका एक वेबसाइट और एप्लीकेशन आपको बनाना है, तो वहाँ पे होता क्या है बेसिकली, जब आप रेस्टोरेंट का एप्लीकेशन बनाने के लिए लोगे तो उनकी रिक्वायरमेंट ये होती है कि जब उनका एप्लीकेशन क्लाइंट अपने मोबाइल में इंस्टॉल करेगा या फिर वेबसाइट ओपन करेगा तो उनके रेस्टोरेंट में जो अलग-अलग प्रोडक्ट, प्रोडक्ट से मेरा मतलब है अलग-अलग जो डिश बनती है उन सभी का डिटेल्स उस एप्लीकेशन में रहे और कस्टमर जो ऑर्डर करना चाहता है ऐड टू कार्ट करे, तुरंत उसे पेमेंट करे और उसे परचेस कर ले। तो जैसे ही कस्टमर परचेस करेगा उस सभी की डिटेल्स उस रेस्टोरेंट वाले के पास मिले। ये प्रोसीजर है एप्लीकेशन की बेसिकली। तो जो कस्टमर ओपन कर रहा है एप्लीकेशन, उसके पास जो व्यू आ रहा है एप्लीकेशन का, उसे हम फ्रंट एंड कहते हैं, याद रखिए फ्रंट एंड। और जब कस्टमर डेटा फिल करता है अपना, जो भी प्रोडक्ट का ऑर्डर है, जो भी फूड का ऑर्डर है बेसिकली, वो ऑर्डर ऐड कर देता है, फिर अपनी डिटेल्स भरता है, पेमेंट करता है, तो ये सारी चीज़ें जाती है कहाँ पे स्टोर होती है कहीं पे जाकर, उसे backend कहते हैं। और backend मतलब एक डेटाबेस बेसिकली होता है, तो डेटाबेस को मैनेज करना आपको आना चाहिए, आपको फ्रंट एंड बनाना आना चाहिए, और ये सब चीज़ें जिसको आती है उसे full stack developer कहते हैं। ये हो गया फुल स्टैक के बारे में मैंने आपको आइडिया दे दिया कि भाई कोडिंग फील्ड में ये full stack developer होता क्या है, एक आसान भाषा में मैंने आपको समझाने की कोशिश की। तो अब आपका मेन सवाल रहेगा कि भाई ये full stack developer बनना है लेकिन कहाँ से बने, प्रैक्टिकल कहाँ से सीखे इसका। तो मैं आपको एक प्रोग्राम रिकमेंड करूंगा जो कि MKCL की तरफ से, MKCL Maharashtra knowledge corporation limited. MKCL government recognise public limited company है, जिन्होंने अपना DNExT एक प्रोग्राम लॉन्च किया है जिससे वो full stack developer में जो रिक्वायर्ड कोडिंग रहती है वो पूरी की पूरी हैंड्स ऑन प्रैक्टिकल के साथ सिखाते हैं। तो दोस्तों अब ये DNExT प्रोग्राम की हम थोड़ी सी डिटेल जानकारी लेते हैं कि भाई DNExT प्रोग्राम कितने महीने के लिए रहेगा, क्या क्या सिलेबस कवर होगा, क्या क्या चीज़ें आपको इसमें मिलेगी। सबसे पहली बात मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो प्रोग्राम है वो सिक्स मंथ्स के लिए फुल टाइम रहेगा, यानी वन एटी डेज आपको यहाँ पे अटेंड करना पड़ेगा ये प्रोग्राम। टू फोर्टी प्लस लेक्चर्स यहाँ पे लाइव इंटरेक्टिव लेक्चर्स रहेंगे और ये जो लेक्चर्स कंडक्ट करने वाले हैं ये है इंडस्ट्री एक्सपर्ट। इंडस्ट्री एक्सपर्ट की तरफ से आपको ये लेक्चर्स मिलेंगे, प्रैक्टिकल चीज़ें यहाँ पे आपको सीखने मिलने वाली सारी की सारी। साथ ही में यहाँ पे live project, multiple live project पे आपको काम करने मिलेगा, जो कि ऑलरेडी एक्चुअल क्लाइंट के प्रोजेक्ट रहेंगे उस पर आपको काम करने मिलेगा। और साथ ही में आप उन क्लाइंट के साथ इंटरेक्ट भी कर सकते हैं। जी हाँ, लाइव क्लाइंट के साथ इंटरेक्ट करोगे तो इससे आपको एक एक्सपीरियंस आएगा कि भाई हम जब programming करते हैं, हम जब सॉफ्टवेयर डेवलप करते हैं, हम जब वेबसाइट डेवलप करते हैं तो एक्चुअल क्लाइंट की क्या रिक्वायरमेंट होती है, ये आपको ये प्रोग्राम करते समय ही समझ में आएगा। क्योंकि बहुत सारे जगह पे जब आप इंस्टीट्यूट में ज्वाइन करते हो तो वहाँ पे लाइव प्रोजेक्ट के ऊपर काम नहीं होता है, वहाँ पे एक उनका ढांचा रहता है, एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट रहता है, उसी पे वो बार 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 स्टूडेंट को पढ़ाते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, अलग अलग लाइव प्रोजेक्ट के ऊपर आपको काम करने मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, यही इस प्रोग्राम की मेन खासियत है। और ये जो लाइव प्रोजेक्ट के ऊपर आप काम कर रहे हो या फिर आप लाइव क्लाइंट के साथ इंटरेक्ट कर रहे हो, इसका एक आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी MKCL आपको दे रहा है। छः महीने के बाद, छः महीने का एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको MKCL की तरफ से मिलेगा इस DNExT प्रोग्राम करने के बाद। अब इसमें जो सिलेबस कवर है, पहले मैं आपको वो सिलेबस बताना चाहूँगा, क्योंकि जो सिलेबस कवर है वो इंडस्ट्री रिलेवेंट सिलेबस है, based on exponential technology. Syllabus आपके स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे Bootstrap, Vue dot J S, Kids Code, Visual Studio Code, React J S, MongoDB, MySQL, cloud computing, Java, Node dot J S, Golang, Python, H T M L, C S S, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको प्रैक्टिकली सीखने मिलने वाली है सिलेबस के अंदर। इसके साथ ही ये प्रोग्राम करते हुए MKCL आपको ऑफर करेगा वर्क लैब्स लाइब्रेरी एक्सेस करने के लिए। और इसके साथ ही अगर आप कोडिंग सीख रहे हो, programming सीख रहे हो, तो आपको प्रैक्टिस करने के लिए लैपटॉप की जरूरत होती है। तो यहाँ पे एक डेवलपर ग्रेड का लैपटॉप, यानी कि डेवलपर को जो कॉन्फ़िगरेशन की रिक्वायरमेंट होती है लैपटॉप में, वो लेवल का लैपटॉप आपको MKCL यहाँ पे इस प्रोग्राम में ज्वाइन करने के बाद देता है। ये प्रोग्राम का जो प्लेसमेंट असिस्टेंट है वो यहाँ पे 360 डिग्री प्लेसमेंट असिस्टेंट MKCL की तरफ से आपको ऑफर किया जा रहा है और इसके साथ ही आपको जॉब असिस्टेंट भी मिलेगा। तो ये प्रोग्राम की सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पे आपको बताने की कोशिश की है। तो दोस्तों अगर आप MKCL का DNExT प्रोग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपको एक एंट्रेंस एग्जाम देनी पड़ेगी और एंट्रेंस एग्जाम के रजिस्ट्रेशन के लिए डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक दी है, जिस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन होगा। ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपको फिलअप करना पड़ेगा। यहाँ पे रजिस्टर करने के बाद आपको सारी डिटेल मैसेज और ईमेल के थ्रू मिल जाएगी। साथ ही में एग्जाम के अंदर क्या क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ये आप जानना चाहते हो तो वेबसाइट आप चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो programming में अपना करियर करना तो डेफिनेटली आपको डिस्क्रिप्शन में जाकर ये लिंक को चेकआउट करो, यहाँ पे नंबर दिया है उनको कॉल करो और आप इंक्वायरी कर लो कि भाई ये प्रोग्राम किस तरह से रहेगा, उसकी फीस क्या रहेगी, कैसे एडमिशन लेना है, सारी चीज़ें आप वहाँ पे पूछ सकते हैं कॉल करके। तो चलिए मैं लेता हूँ आपसे अलविदा। सीखते रहिए, सिखाते रहिए, अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye.